हेलो नमस्कार किसान भाइयों, जब हमारे धान की बाली निकल कर झुक जाती है उस समय हमारे धान के फसल में एक समस्या सबसे ज़्यादा देखने को आती है कि हमारे जो धान के बाली है सूख जाती है और उसमें एक भी दाना में दूध भराव नहीं रहता है, जिस कारण हम किसान भाइयों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। किसान भाइयों, तो आज मैं आपको बताऊंगा इस ये जो धान की बाली सूख जाती है इसका कारण क्या है और इससे आप लोग कैसे नियंत्रण कर पाएंगे, इसके बारे में संपूर्ण डिटेल में बताऊंगा ताकि आप धान की एक जबरदस्त पैदावार ले सके। तो नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रणव फिर से आपके अपने चैनल PM FARMING में स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ एवं कुशल मंगल से होंगे। किसान भाइयों, जब आपकी धान की फसल में बाली निकल कर नीचे की तरफ झुक चुकी हो उस समय अगर आपके बाली सूखा हुआ नजर आ रही है और उस सूखे बाली को आप अगर खींचते हैं तो क्या है, बाली का जो तना है वो निकल आ रही है, तो आप समझ जाइएगा कि आपके धान की फसल में तना छेदक कीट का अटैक हुआ है। अगर तना छेदक कीट का हम सही समय पर नियंत्रण नहीं कर पाते तो हम किसान भाइयों को भारी नुकसान का सामना भी करना पड़ता है। तो किसान भाइयों, तो इस समय अगर आपके धान के फसल में तना छेदक कीट का अटैक हुआ है तो आप दानेदार कीटनाशक का यूज करेंगे। तो सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं, क्लोएट्रिल नेलीप्रोल 0.4% जीआर, इसका प्रति एकड़ 4 से 5 केजी का अगर आप छिड़काव करते हैं तो छिड़काव करते समय ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके जो जमीन में हल्का पानी होना चाहिए। अगर ज़्यादा पानी भरा रहेगा तो इसका असर उतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए ध्यान रखिएगा अगर ज़्यादा पानी भरा है पानी को निकाल दीजिए और दो तीन से तीन इंच पानी रख, रखिए और उसके बाद आप क्या कीजिए, क्लोरेट्रिल नेलीप्रोल 0.4% जीआर को प्रति एकड़ 4 से 5 केजी के दर से इसका छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा आप कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड 0.4% का भी प्रति एकड़ 6 से 8 केजी के दर से छिड़काव कर सकते हो। इसके अलावा आप फेप्रोनिल 0.3% का भी 5 से 7 केजी प्रति एकड़ के दर से अगर छिड़काव करते हो तो क्या है, आपके धान के फसल से तना छेदक जो कीट है वो जड़ से खत्म हो जाएगा और आपको धान की एक जबरदस्त पैदावार मिल पाएगी। तो किसान भाइयों, आशा करता हूं आपको एक सही और सटीक जानकारी दे पाया हूं। जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।